हमारे YouTube channel GK with me में। जैसा कि आपको पता है, हमने Haryana Current Affairs की क्लास स्टार्ट की थी, तो आज की क्लास हम शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आपको हमारे हैंड रिटन नोट चाहिए Haryana Current Affairs के, तो आप हमारे Instagram अकाउंट पर जाकर Haryana Current Affairs के नोट्स ले सकते हैं, ठीक है। और हमारा जो Instagram अकाउंट है उसका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, यहाँ आपको ऊपर लिखा हुआ भी मिल जाएगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं हमारी आज की क्लास का पहला प्रश्न। Haryana के किस व्यक्ति को जल प्रहरी सम्मान 2022 मिला है? कौन सा सम्मान मिला है? जल प्रहरी 2022 सम्मान मिलेगा तो किसे मिलेगा आपका? अभिमन्यु दहिया को। किसे मिलेगा? अभिमन्यु दहिया को ये पुरस्कार 30 मार्च को दिया जाएगा और ये कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? नई दिल्ली में, ठीक है। ये मतलब किस टॉपिक पर इन्हें दिया गया है? जो आत्मनिर्भर जल परियोजनाएं हैं उसके विषय पर ये पुरस्कार इन्हें दिया गया है। किसे? अभिमन्यु दहिया को। ये कहाँ से? हमारे Haryana से हैं, ठीक है। इसके बाद है हमारे पास अखिल भारतीय सिविल सेवा एथलेटिक्स प्रतियोगिता का आयोजन Haryana के किस जिले में किया जाएगा? कौन सी प्रतियोगिता का आयोजन? भारतीय सिविल एथलेटिक प्रतियोगिता का आयोजन तो आपका कौन से जिले में किया जाएगा? गुरुग्राम में। कहाँ किया जाएगा? गुरुग्राम में। गुरुग्राम के चौधरी देवीलाल स्टेडियम में इसका आयोजन किया जाएगा। ये 25 मार्च से 30 मार्च तक चलेगा, ठीक है। इसकी खास बात यह है कि इसमें एक खिलाड़ी है जिनका नाम है पूनम चोपड़ा। वे सन, वो सैंतालीस साल की हैं और वो क्या खेलती है? जूडो खेलती है। लेकिन अब की बार वो क्या खेल रही हैं? शॉट पुट खेले। 1986 से 205 तक वो क्या खेलती आई हैं? जूडो खेलती आई हैं। और अब ये क्या खेलेंगी? शॉट पुट खेलेंगी। इन्हें अर्जुन अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है जो पूनम चोपड़ा है, ठीक है। और जो पूनम चोपड़ा है वो सीनियर कोच भी रह चुकी हैं, जूडो की सीनियर कोच भी हैं, ठीक है। इसके बाद है हमारे पास हाल ही में सीएम मनोहर लाल खट्टर ने Haryana बॉक्सिंग संघ से जुड़ी कितनी महिला खिलाड़ियों को सम्मानित किया है? तो Haryana की कितनी ऐसी बॉक्सिंग संघ से जुड़ी महिलाएं हैं जिसे हाल ही में Haryana के सीएम मनोहर लाल खट्टर के द्वारा क्या किया गया है? सम्मानित किया गया है। तो टोटल कितनी महिलाएं हैं? 12, जिन्हें क्या किया गया है? सम्मानित किया गया है। 12 खिलाड़ी हैं जिसे सम्मानित किया गया है। 30 खिलाड़ियों में से 12 खिलाड़ी हैं जिन्हें किसने सम्मानित किया? हमारे Haryana के सीएम ने। इसके बाद है Haryana का कौन सा व्यक्ति माउंट किलिमंजारो चोटी को 4 दिन में 2 बार फतेह करने वाला पहला भारतीय बना है? कौन सी चोटी को इन्होंने फतेह किया है? माउंट किलिमंजारो को। और खास बात क्या है उसकी? 4 दिन में उन्होंने 2 बार इस चोटी को फतेह कर लिया है। और उनका नाम क्या है? नीतीश दहिया। क्या नाम है इनका? नीतीश, नीतीश दहिया। नीतीश दहिया जी कहाँ से हैं आपके? जो नीतीश दहिया हैं वो आपके सोनीपत के मिंटडू गांव से हैं, ठीक है। और इन्होंने जो दक्षिण अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी है माउंट किलिमंजारो, उसे क्या किया है? फतेह कर लिया है। और इनका नाम इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में भी शामिल कर लिया गया है। किसका? नीतीश दहिया का, ठीक है। ये ऐसा करने वाले Haryana के पहले इंसान बन चुके हैं और पहले भारतीय भी बन गए हैं, ठीक है। इसके बाद है Haryana के किस जिले में राज्य का चौथा सैनिक स्कूल बनाया जाएगा? जैसा कि आपको पता है Haryana में पहले 3 सैनिक स्कूल है, तो अब चौथा जो सैनिक स्कूल है वो कहाँ बनाया जाएगा? वो बनाया जाएगा आपका फतेहाबाद में। कहाँ बनाया जाएगा?
फतेहाबाद में। इससे पहले जो सबसे पहला हमारा सैनिक स्कूल था वो 1961 में कहाँ बनाया गया था? कुंजपुरा करनाल में बनाया गया था, ठीक है। और जो दूसरा बना 2008 में बना था वो आपका कहाँ बना? रेवाड़ी में। कहाँ बना? रेवाड़ी में। तीसरा आपका मातनहेल में प्रस्तावित है और चौथा कहाँ बनेगा आपका जो सैनिक स्कूल है वो आपका फतेहाबाद में बनाया जाएगा, ठीक है। इसके बाद है Haryana राज्य चुनाव आयोग ने नगर परिषद पद के लिए खर्च सीमा 15 लाख रुपए से बढ़ाकर कितनी कर दी है? जो ये राज्य चुनाव नगर परिषद के जो चुनाव होते हैं उसके लिए जो राशि दी जाती है वो पहले कितनी दी जाती थी? 15 लाख। जितने भी चुनाव चुनाव होते हैं उसमें कोई ना कोई राशि एक निर्धारित होती है कि इतनी राशि में आप इतना इलेक्शन करा सकते हैं। तो नगर परिषद के लिए कितनी राशि थी? 15 लाख रुपए। तो वो अब बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? 16 लाख रुपए कर दी गई है। ये मतलब मेन जो इसका अध्यक्ष होता है उसके लिए है कितनी? 15 लाख राशि, और अब कितनी कर दी? 16 लाख। और जो नगर परिषद के जो सदस्यों के चुनाव होंगे उनके लिए पहले कितनी राशि थी? थी थ्री पॉइंट थर्टी लाख राशि थी। कितनी थी? थ्री पॉइंट थर्टी लाख, और अब वो कितनी कर दी गई है? थ्री पॉइंट फाइव लाख कर दी गई है, ठीक है। और इसके लिए कितनी कर दी? 16 लाख राशि जो है इन्होंने कर दी है, ठीक है। इसके बाद है हाल ही में Haryana सरकार ने ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार देने की घोषणा की है। इसमें विजेताओं को कितने रुपए तक की राशि दी जाएगी? <coughs> क्या दी गई है? मतलब ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार जो ऊर्जा को लेकर काम करेगा, यानी कि ऊर्जा के संरक्षण को लेकर काम करेगा, उसके बचाव को लेकर काम करेगा, बिजली की खपत को बचाने के लिए जो काम करेगा, उसको कितनी राशि जो Haryana सरकार है उसने देने की बात कही है। तो कितनी राशि देने की बात कही है? 2 लाख तक की राशि उन्हें दी जाएगी जो Haryana में बिजली के संरक्षण को लेकर, ऊर्जा के संरक्षण को लेकर काम करेगा, नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोतों को लेकर काम करेगा। इसके बाद Haryana में दीनदयाल योजना के तहत कितने मकान बनाए जाएंगे? तो Haryana में जो दीनदयाल योजना है वो गरीबों के मकान से संबंधित है, यानी कि जो बीपीएल परिवार है जिनके मतलब सोर्सेस ऑफ इनकम थोड़ी कम है, तो उनके लिए क्या बनाएगी सरकार? मकान बनाएगी। और उसके लिए कितनी राशि, कितने मकान बनाए जाएंगे? तो टोटल मकान बनाए जाएंगे आपके 1 लाख। कितने बनेंगे? 1 लाख। ये गरीब परिवार से संबंधित योजना है, ठीक है। इसके बाद है Haryana में कितने हजार करोड़ की लागत सड़क परियोजनाओं पर 4 अप्रैल 2022 को लोकार्पित की जाएगी? कितने जितने सड़क परियोजनाएं हैं उस पर 4 अप्रैल 2022 को क्या की जाएंगी ये आ, मतलब इतने करोड़ की राशि लोकार्पित की जाएगी। तो वो कितने रुपए की राशि की जाएगी? 3000 करोड़ की। कितने करोड़ की? 3000 करोड़ की राशि क्या की जाएगी वहां पर लगाई जाएगी। और वो किसके द्वारा की जाएगी? नितिन गडकरी जी के द्वारा। किसके द्वारा? जो सड़क और परिवहन मंत्री हमारे नितिन गडकरी जी, वो आएंगे कहाँ पर? सोनीपत में। कहाँ आएंगे? सोनीपत में, और इसका लोकार्पित करेंगे। 3000 करोड़ रुपए की राशि से सड़क परियोजनाओं को की शुरुआत करेंगे। और यहाँ पर यहाँ पर हमारे जो सीएम है, डिप्टी सीएम है, वो सब भी मौजूद रहेंगे, ठीक है। इसके बाद है सूरजकुंड मेला 2022 में Haryana के किस गांव ने बैग पाइपर पार्टी की है? ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
बैग पाइपर पार्टी, ये किससे संबंधित है? बैग पाइपर है क्या? ये एक तरीके की बीन है। क्या एक तरीके की बीन जो मोर की आकृति की बनी हुई है? किसकी शेप में है? मोर की शेप में है। और ये बजाई गई है कहाँ पर? सूरजकुंड मेले में। और इसको लोगों ने बहुत अधिक आनंद भी लिया है, मतलब ये आकर्षण का केंद्र बन चुकी है कहाँ? सूरजकुंड मेले में। तो ये कहाँ के कौन सा ऐसा गाँव है जहाँ के लोगों ने इसको बजाया है? तो संघोई गाँव है। संघोई कहाँ का है? हमारे haryana के करनाल का है, जो एक आकर्षण का केंद्र बन गया है कहाँ पर? सूरजकुंड मेले में। क्या नाम है उसका? बैग पाइपर पार्टी। इसके बाद है haryana के कितने खिलाड़ियों का चयन इंडियन प्रीमियर लीग 2022 में हुआ है? तो haryana से कितने ऐसे खिलाड़ी गए हैं जिनका चयन आईपीएल 2022 में अब की बार हुआ है? तो haryana से कितने ऐसे खिलाड़ी हैं जो क्या खेलेंगे? आईपीएल खेलेंगे। तो टोटल सात खिलाड़ी हैं। कितने खिलाड़ी हैं? सात खिलाड़ी जिनका चयन किसमें हुआ है? इंडियन प्रीमियर लीग 2022 में हुआ है। तो हम पढ़ लेते हैं उनके नाम कि वो कौन कौन है। शाहबाज अहमद कौन है? शाहबाज अहमद आपके मेवा, मेवात, मेवात से हैं, ठीक है। वैभव अरोड़ा अंबाला से हैं, राहुल तेवतिया फरीदाबाद से हैं, दीपक हुड्डा, दीपक हुड्डा हैं आपके रोहतक से, यजुवेंद्र चहल इन्हें सभी जानते हैं जींद से हैं, प्रदीप सांगवान भिवानी से हैं और नवदीप सैनी ये कहाँ से आपके? करनाल से। तो टोटल कितने हैं? सात सदस्य हैं जिनका चयन किसमें हुआ है? आईपीएल 2022 में अब की बार हुआ है, ठीक है। इसके बाद haryana के खिलाड़ी कविता रानी ने राष्ट्रीय पैरा तैराकी प्रतियोगिता में कौन सा पदक जीता है? जो कविता रानी है वो क्या है? पैरा में पैरा तैराकी में इन्होंने क्या जीता है? ये पदक जीता है। तो कौन सा पदक उनके द्वारा जीता गया है? रजत पदक। कौन सा पदक जीता गया है? रजत पदक इन्होंने जीता है, ठीक है। ये जो प्रतियोगिता थी इसका आयोजन कहाँ किया गया था? इसका जो आयोजन है वो आपका राजस्थान के उदयपुर में किया गया था। कहाँ गया किया गया था? राजस्थान के उदयपुर में इसका आयोजन किया गया था। और जो हंड्रेड मीटर ब्रेस्ट स्ट्रोक है उसमें इन्होंने क्या जीता है? रजत पदक जीता है। इसके बाद है haryana सरकार द्वारा स्कूल स्कूली खिलाड़ियों को कितने रुपए डाइट भत्ता दिया जाएगा? जो स्कूल के खिलाड़ी हैं इसको मतलब ये प्रोत्साहन देने के लिए, खेलों को प्रोत्साहन देने के लिए कि बच्चे खेलों में बढ़ चढ़कर भाग लें, तो उन्हें डाइट भत्ता दिया जाएगा। तो वो कितना दिया जाएगा? दो सौ रुपये, ढाई सौ रुपये या दोनों? तो उन बच्चों को दोनों मतलब दो सौ रुपये भी दिए जाएँगे और ढाई सौ रुपये भी। अब ये है कि दो सौ रुपये किसे दिए जाएँगे और ढाई सौ किसे दिए जाएँगे? जो दो सौ रुपये हैं जो राज्य स्तर के लिए तैयारी करेंगे या खेलेंगे उन्हें दो सौ रुपये, और जो राष्ट्रीय स्तर के लिए काम करेंगे उन्हें ढाई सौ रुपये ये जो डाइट भत्ता है वो दिया जाएगा, ठीक है। इसके बाद है हाल ही में किस यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर राजवीर सिंह को राष्ट्रीय राजनीति विज्ञान पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? किस पुरस्कार से सम्मानित किया है? राजनीति विज्ञान पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया है। तो कहाँ से किया है? कौन सी यूनिवर्सिटी से है ये आपके? के यू के से। कहाँ से हैं? के यू के से ये संबंध रखते हैं। और ये जो आयोजन है ये कहाँ किया गया था? मेघालय में। इन्हें कहाँ सम्मानित किया गया? मेघालय में इन्हें सम्मानित किया गया है। और कौन सी यूनिवर्सिटी से हैं ये आपके? कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी से हैं, ठीक है। इसके बाद है haryana के किस सेंट्रल जेल में प्रौढ़ शिक्षा अभियान की शुरुआत की गई है? प्रौढ़ शिक्षा यानी कि जो बूढ़े लोग हैं, इन्हें शिक्षा देने के लिए काम किया गया है। तो कहाँ, कौन सी जेल में ये काम हो रहा है? तो आपके हिसार की जो जेल है, वहाँ पर प्रौढ़ शिक्षा को बढ़ावा देने की शुरुआत की गई है। और ये मतलब जो भी ये पढ़ेंगे, इन्हें कौन डिग्री देगा? कौन सी, या तो कोई स्कूल डिग्री देता है या यूनिवर्सिटी डिग्री देती है। तो ये इन्हें कौन सी यूनिवर्सिटी से डिग्री मिलेगी? इंदिरा गांधी जो यूनिवर्सिटी आपकी मीरपुर रेवाड़ी में, उन्हें जो ये यूनिवर्सिटी है, वो इन्हें क्या देगी? डिग्री देगी, ठीक है? और एक और क्वेश्चन आप मुझे बताएँगे, हाल ही में मैंने आपको ये पढ़ाया था क्वेश्चन कि कौन सा ऐसा जो Haryana का जेल है जो रेडियो जॉकी की शुरुआत कर रहा है, यानी कि वहाँ रेडियो जॉकी बनेगा, वो कौन सी जेल है? तो आप मुझे इस इसका जवाब अपने कमेंट सेक्शन में देंगे, ठीक है? मैंने आपको अभी थोड़े दिन पहले ही वो क्वेश्चन कराया है। तो आज की क्लास हमारी यहीं ख़त्म होती है। I hope आपको मेरी ये क्लास पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी क्लास पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you, धन्यवाद।